आशक छी आहार न्यामद जन पते में पहार प्यामद दर्गम प्यामद या मुस्तफा या मुझतमा इरहं लना इरहं लना तस्दुन आलमन इन्दी ताज दारिक ना जान बंद है नभी मुक तारिक ना दीन इसलाम की इशाओत तबलीग के सलसले में जो आलियाई किराम किश्मी तश्रीफ लाए और जुन्हों ने भटके हुए लोगों के दिलों में नूर मुहम्मद सल्लल्लाई लिए वसल्म की शम में रोशन और मुनवर करके उन्हें मश्रफ ब इसलाम किया ऐसे उलियाई किराम में एरान के शहर बल्खी से आने वाले बजर्गों में हजर्त अबद ररह्मान सदाकाद्री फादली रहमतुलाई सरि फहरिस्त हैं आप रहमतुलाई की जियारतगा जनूबी जिल्ला अनंतनाग में वाका है हजरत अब्दुर्रह्मान सदाकादरी फाजली रहमतुला अले कश्मीरी अदब के बलंद पाया सूफी शायर थे ताहम उनकी हयात मुबारक ज्यादा गुमनामी में ही रही लेकिन इनके कलाम ने आज भी इन्हें लोगों के दिलों में जिन्दा रखा हुआ है आप रहमतुला अले कादरिया सिलसला से पापिस्ता थे हम सदा अब्दुरह्मान रहमतुलाहिया का यौमी विसाल आज मना रहे हैं इनकी यही तालीम रही है कि हर किसी के साथ खुश असलोवी से पेश आए हसद कीना दिल से निकाला जाए कोई बायर नहीं रखना चाहे दिल में हजरत अब्दुरह्मान सदा कादरी फाजली रहमतुलाहिया का सालान और सिपाक इंतहाई अकीदत और एहतराम के साथ मनाया गया इस सिल्सले की सबसे बड़ी तकरीब आपकी जियारत गाहवा का जनूबी जिल्ला अनंतनाग में मुनाकिद हुई जिस दोरान मर्दुजन की एक खासी तादाद ने यहां खाजरी दी और आप रहमतुलाहिया के तईं खराज पेश किया जायरीन ने यहां शब और रोज मुनाकिदा रूफ पर वर रुहानी मजलस में शिर्कत की जिस दोरान अकीदत मंदू ने दरुद और अज़कार, खत्मात अलमाजमात और नात खानी की मजलस आरास्ता की पूरे इलागे की फजाएं मौत तर हुई, सालाना और सिपाक के दोरान सूफी महफिल मौसिकी का एहत्माम किया गया लेकिन बदस्तम जेर दामने मौम्माद सुदा मेलान चानी दुकाने गात कराई चानी आस ताने दुकाने परमाई शम्हास जूट नूरा नै फल्वा सब देत करिनस गास परमाई शम्हास जूट नूरा नै फल्वा सब देत करिनस गात फल्वा सब देत करिनस गात बगत कभीर का एक शायर है माटी का उखे कुमारस तो कि नोगवा रौंदे एक दिन आइसे आए मीडि़ो तोई इसका शुमार को मिटी के हम सब बने हुए है एक दिन आए साया कि यहा माटी जो है पुक्त मैं हमसे हिलों हो जा ना हूं ago his मांटी सुर्णाय के माहिद मांटी का पास है मांटी का पुक्त आइसा बना था कि मांटी कहे कि नई आआप आजा हमारे पास में धर्थ साहिवी द्राग कर रहा है यो आधिये डिल्स है ये आवल्या है इसी परinch करें सरदार आलम अजकाश से गम वला चिस महकम हजरत अब्दुरह्मान सदा कादरी फाजली रह्मतुला अले का फैज आम आज भी चारी है जो भी अपने मुश्किल कुशाई के लिए आपके दरबार में आता है वो खुदा के फजल करम से कभी मायूस नहीं लोटा और सिपाक के दोरान आप रह्मतुला अले की सियारत कह पर अकीदत मंदु ने अपने हाजात की रवाईयों की खातर बारगाहे इलाही में हाथ उठाए किसी ने यहां मनतुं की गांट डाली किसी ने उम्मीदों का खाली दामन थैलाया किसी ने अल्ला के हुजूर सर्ब सुजूद किये तो किसी ने यहां नजर नियास चड़ाया यह किश्मीरी रवायत का एक बड़ा हिसा है कि हजूरत अब्दुरह्मान सदाकाद्री फादली रह्मतुला अल्य जैसे आलियाई अल्ला की सियारत का हुपर मर्द, खवातीन, नौजवान, बच्चे और बुजर्ग हाजरी देते हैं नभी असदोरूद, सोजान मौला, पर्तुरूद बने बादशार हम दुन्या के लिए अम्म चाहते हैं और यह पैगाम चाहते हैं कि यह अम्म सारे दुन्या में रहे जो इस वक्त बड़मी ए दुन्या में हम इसके लिए जएदा दुआ एक देते रहे हैं यह से और जबानी हम दर्स भी दे रहे हैं लोगों को कि आप इसमें बाईचाहरे रखो क्योंकि यहां हम दुन्या मुस्लिम सी किताद का जएदा दर्स चल रहा है हमारे पास सब लोग इंसान हैं हम बहस्चित इंसानियत यह दर्स दे रहे हैं सब मझहब एकी है हजरत अब्दुर्रह्मान सदाकादरी फाजली रहमतला अले जैसे हजारों वली कामलों की तश्रीफ आवरी से ही कश्मीर को उलिया की सर्जमीन कहा जाता है सूफिया ने हर जमाने में अवाम के तख्यूलात अमल, किरदार और अकाइद पर गहरा असर डाला और कई बेहतरीन दिल और दिमाग रखने वाली फाजल श्चितों को अपनी तरफ माइल किया अना और मैं को खत्म करके सबक सीखने में ही भलाई है जिन्दगी हक की राह पर और रहबर के लिए कुर्बान करनी चाहिए